नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर आयूश पांडे और अक्सर आम तोर पे लोगों को घुटने की दर्द में शिकायत होती है जनरली वैसे तो ये 45-50 साल के बाद देखा जाता है बट आज कल यंग जनरेशन और कम एज के लोगों में भी ये समस्या बहुत जादा पाई जा रही है तो चलिए आज हम जान लेते हैं घुटने के दर्द का कारण या घुटने में सूजन के कारण होते क्या है आम तोर पे सबसे प्रमुख कारण घुटने में दर्द और सूजन का आर्थराइटिस हो सकता है जिसे हम गठिया कहते हैं अब गठिया भी कई प्रकार का होता है जिसमें सबसे कॉमन गठिया ओस्टियो आर्थराइटिस होता है इसमें आपकी घुटने की हड़ी और वहां की मास पेशियां कमजोर हो जाती है उमर के साथ हड़ीयां घिसने लगती है, मास पेशियां धीली पड़ जाती है, लचीली पड़ जाती है जिसकी वज़ा से वहाँ पे जलन यानि inflammation, infection होने लगता है और उसके बाद हड़िया जो हैं, दो हड़िया आपस में घिसने लगती है उपर के पैर के हड़ी और नीचे की पैर के हड़ी जो जलन का भी काम करता है और इस बिमारी को बढ़ाता भी है तो सही समय पे सही इलाज से इसे रोका जा सकता है दूसरा गठिया rheumatoid arthritis का होता है इसमें ये एक autoimmune बिमारी है जिसमें आपके सरीर के shells खुदी खाना शुरू कर देते हैं यानि आपके घुटने के अंदर जो भी cells हैं वो आपके घुटने के against ही काम करने लगते हैं आम तोर पे कोई भी infection अगर आपके शरीर के अंदर प्रवेश करता है तो आपके cells का काम होता है उससे लणना और उसके लिए antibody बनाना लेकिन rheumatic disorder में या rheumatoid बिमारी में cells उनको नहीं पहचान पाती है और खुदी खाना शुरू कर देती है जिसकी वज़ा से वहां की माश पेशिया और हड्डिया गलने लगती है और गठिया होता है तीसरे प्रकार का गठिया gout या pseudo gout होता है जिसमें शरीर में अधिक मात्रा में uric acid level बनने से समस्या होती है और ये joints यानि की knee joint, elbow joint, आपके fingers के छोटे छोटे joints में uric acid जो crystal बनके जमा होने लगते हैं और ये दर्द पैदा करते हैं सुजन और जलन भी पैदा करते हैं तो ये कुछ प्रकार की arthritis हैं जो सबसे प्रमुक कारन है जोडों में दर्द का भी और किसी भी प्रकार के घुटने में दर्द का दूसरा सबसे प्रमुक कारण है मोटापा, ओवरवेट सबसे बड़ा कारण है घुटने के दर्द का, यदि आपका वजन सामान्य से बहुत जादा अधिक है, तो भी ये घुटने में दर्द का कारण हो सकता है तीसरा, किसी प्रकार का भी कोई चोट, कोई फ्रैक्चर या कोई इन्फेक्शन, अब बहुत प्रकार की मास पेशियां होती हैं, जिसमें अगर इन्फेक्शन या इन्फलमेशन हो जाए, उसे हम टेंडिनाइटिस या बरसाइटिस कहते हैं घुटने का, वही अगर आपकी प विटामिन डी और कैल्शियम, विटामिन डी और कैल्शियम हमारे घुटनों को मजबूती प्रदान करता है, और अगर लंबे समय तक आपके शरीर में इश्की कमी होगी, तो भी ये घुटने में दर्द का कारन बनेगा, लंबे समय तक कोई एक्टिविटी ना करना, एक्स अपने में चोट को बढ़ा भी सकता है, यदि आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आए, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें, और अभी तक यानि आपने माई उपचार के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उसे सब्सक्राइब करें, इस विश हुआ करें, तो झांचे हैं, और रभी से साइब करें थानकारी तकारी तक यानिवर को सब्सक्राइब करें, ज है उसे सब्सक्राइब करें, झाल जानके भिए रदिए